हाई फ्रेंड्स विल्कम टू मा चैनल स्वीट लेटल गार्डन यह देखिए आज हम बहुत ही खुब सूरत से प्लांट के बारे में जानकारी लेते हैं तो यह जो प्लांट है इसे गोल्डन रोड कहा जाता है क्यूंकि इसका जो कलर होता है बहुत ही यलो कलर में होता है इस इसलिए शाइद इसे गोल्डन रोड कहते है यह प्लांट जो है सेंट्रल अमेरिका का नेटिव है और हमारे इंडिया में तो यह बहुत ही अच्छी तरीके से चल जाता है तो देखिए यह जो प्लांट है बहुत ही हाइट ले लेता है और यलो एंड ग्रीन का होती है और उसमें जो है यह फ्लावरिंग करता है यह देखिए यह जो प्लांट है कई डेर सारे फ्लावर्स बनाता है नियरली हजारों फ्लावर्स जो होते है एक ही स्टिक पर होते है यह देखिए इसके चुटे-चुटे शे फ्लावर्स है और बहुत ही खुब सूरत एक बार लगा देंगे तो बार बार ये चलता रहेगा सालो साल आपके गार्डन में तो अगर इसके आप कोई भी स्टिक ले लेंगे इस तरीके से जिसमें कुछ फ्लावर्स ब्लूम हुए है और जिसमें अभी कुछ ब्लूम नहीं हुए है तो इस तरीके की स्टिक अगर डेकोरेट करते हैं वहां पर नीचे थोड़ा सा पानी दाल के या फिर जो वेट फोम स्चीट होता है फ्लोरल शीट में अगर इसको लगा देंगे तो यह फ्लार यह आखरी तक फ्लावर इसमें खिलते ही रहते हैं मतलब शुरू-शुरू में यह प्लांट पर भी फ्लावरींग करता है अगर आप इसे तोड़ कर किसी वास्ट में भी लगाते हैं तो फिर भी यह जो ब्लूमिंग है दोस्तो इसमें चलती ही रहती है इसकी पत्तियां भी इस तरीके से नोकेली होती है और धेर सारे जो है इसमें बेवी पप्स निकलते हैं जैसे क्रिसंतेमम में निकलते हैं बिल्कुल उसी की तरह ही ये इसमें धेर सारे पप्स निकलते हैं और ये जो प्लांट है ये एस्टरिसी फैमिली से बिलॉंग करता है जैसे क्रिसंतेमम ज सभी डेकी यह स्रोई जब आपके गार्डन में आज आते हैं तो आपके गार्डन में देखें दोस्तों वहार से आती है बिलकुल खुबसूरत ये देखें रातमें बहुतासारी सारे बाइश ुए हैं ये इनकी स्टीक нीचे की ओर जुकने लगी है ये देखे देर सारे फ्लार्स जो है मेरे गार्डन में आज खिले हुए है इसे आप वास्ट में भी सजा सकते हैं या फिर इसका बुके जो है बुके भी बना कर आप लगा सकते हैं एक बार लगा देंगे तो इसे जो है कोई ज्यादा केर की वी ज़रूरत न जायेगा मेरा यह प्लांट कम से कम निश्टीन इंच के जो परण है उसमें मैंने लगा दिया है कम से कम यह m faint किया दोस्तों नियरली 50% जो है मैंने इसमें वो पार्शेल डीकंपोजड मिट्टी जो थी मेरी वो दाल दिया और उसके उपर जो है 50% मैंने अपना जो गार्डन स्वाइल था वो दाल दिया और उसी के उपर ही मैंने इस प्लांट को लगाया हुआ है मैंने इसमें कोई भी एक्स्ट्रा कंपोस्ट नहीं मिक्स किया मतलब देखे दोस्तों दो हमको इससे डबल फायदा मिलता है एक तो अपने प्लांट्स भी खुबसूरती से बढ़ते हैं और आपका कंपोस्ट भी रेडी हो जाता है जब भी इसकी फ्लावरिंग खत्म हो जाएगी इसकी मैं स्टिक निकाल दूँगी और उसके नीचे के पस कही प्लांट रग दूँगी और बाकी का कंपोस्ट जो है मैं कलेक्ट करते जाओंगी इस प्लांट को जो है किसी भी टाइप की मिट्टे आप दे दीजिएगा उसमें भी यह अच्छी तरीके से चलता है यह प्लांट जो है फुल सनलाइट दे दीजिएगा सिर्फ जो है समर्खी हार्ष जो सनलाइट होती है तब इसे थोड़ा सा अगर शेड में भी रखते है तो भी चिलेगा नहीं भी रखते हैं तो भी ये प्लांट ग्रो कर जाता है दोस्तों पानी जो है इसे रेगुलरली देटे दीजिएगा अगर पानी कम हुआ तो इसकी पतिया नीची की और जुकती रहेंगी और इस पर जो है दोस्तों ज्यादा डिसिजस नहीं लगते लेकिन जैसे ही फ्लावरिंग स्टॉक इसकी डेड हो जाती है मतलब सब फ्लावर खिल जाते है उसके बाद इसकी रेजिस्टन्स पावर जो है किसी भी प्लांट की फ्लावरिंग देने के बाद उसकी रेजिस्टन्स पावर जो होती है दोस्तों थोड़ी सी कम हो जाती है इसलिए फ्ला थोड़ा सा जो है डिसीज इसके उपर लगता है ज्यादा कुछ इसके उपर डिसीज नहीं लगता हाँ मेरे पास जो ज्यादा स्पाइडर माइट से वो भी इस पर अटैक करते हैं देखें ये देखें ये देखें जित धूल जैसा दिख रहा है आपको वो धूल नहीं है दो लेकिन दोस्तों इसका एक ड्रॉबैक भी है अगर यह प्लांट आपने जमीन में लगा रखा हुआ है तो उसके धेर सारे प्लांट बन जाते हैं और आपकी जमीन इसी जो है पूरी कवर कर लेता है दूसरे प्लांट को यह बढ़ने नहीं देता और चारों तरफ जो है दोस् निकालता जाएगा तो आपके लिए जगह दूसरे प्लांट लगाने के लिए कम पढ़ जाएगी इसलिए इसे पॉट में लगाएगा मेरी तरह इसकी नीचे डिकंपोज पार्शली डिकंपोज अगर आप खाद दाल देंगे तो यह मतलब खाद भी तायार हो जाएगी पर साल जो है दोस्तों कई सारे फ्लावर्स लगाते जाएगा अगर आपको विंटर में पॉट की कमी होती है तो कुछ एक प्लांट जो है इसके आप रिड्यूस भी कर सकते हैं कम कर दीजिएगा और एक दो प्लांट रखके फिर से मानसुन में इसको लगा दीजिएगा य फर्वरी से लेकर अक्टोबर नोहेंबर तक भी फ्लावरिंग करता रहता है इवन ये प्लांट हमारे यहां तो डिसेंबर और जन्वरी में भी कही कभी कबार जो है फ्लावरिंग करता ही रहता है विंटर का इसके उपर हमारे यहां तो ज्यादा असर नहीं होता लेकिन ज साइट सहे ठेंट सारे परस निकलते हैं धिर से जैसे कीत कि देजी मीं होता है वारं स्टिक जाने के बाद उसके परस निकलतさい है और परस्प में ही जो है स्टिक आ जाती है और येसा जोए मल्टिप्लाइब बहुत सारे चैती दो करतेधा लेकिन अब टाइम की कमी जॉब भी है इसलिए मुझे उतना प्लांट सेल करना जो है अब पॉसिबल नहीं हो रहा है लेकिन मेरे लोकल एरिया में जो लोग रहते हैं मेरे पास के plant ज़रूर परचेस करते हैं दोस्तों अगर आपको किसी को अगर प्लांट चाहिए तो मुझे जरूर बटा दीजिएगा मैं कोशिश करूंगी कि आपको plant जो है मैं सेल कर सको तो थैंक्यू दोस्तो अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा और सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाना मत बूलिएगा थैंक्यू दोस्तो